इस वीडियो में बाजाच पाल सर के हिस्ट्री के बार में जानने वाले है यह बाइक कब लॉंच हुआ कितना इंजिन ओप्सेन इस बाइक में मिलता है कितना मॉडेल्स इस बाइक का लॉंच हुआ है ऐसे ही बहुत सारे कोश्चेन्स का साभाल आपको इस वीडियो के मार्सम से मिलने बाला है तो चलिए फिर सुरू करते है फ्रेंड्स यह उन दिनों की बात है जब बाजज ओटो का कोई भी प्रोड़क्ट इतना सक्सेस नहीं हुआ था तब हीरो हॉंटा के बाइक्स ज्यादा बीका करती थी इसके अलबा भी और भी बहुत सारी बाइक्स मार्केट में थी और बाजज को अच्छी टककर दिया करती थी इसके बाद 24 नभेंबर 2001 में बाजज ने 1500cc सेक्मेट में अपना पहला प्रोड़क्ट बाजज पालसर को लॉंच किया और लॉंच करते ही ये बाइक बहुत ही पॉपुलर हो गई इंडियान मार्केट में खस कर युवापीरी को ये बाइक बहुत ही पसंद आई और इसके बाद ये बाइक बागी बाइक्स को पीछे छोड़ दिया अगर पेसिविकेशन की बात करें तो उस समय इस बाइक में दो इंजिन आप्सेंस मिला करती थी फास्ट था डेशो सीसी इंजिन और सेकेंड था वान एटी सीसी इंजिन दोनों ही इंजिन यार कूल्ड सिंगल सिलिंडर फोर स्ट्रोक इंजिन था और पीकप भी जबदस्त थी इसी कारण के बज़े से ये बाइक युबाव के बीच तब भी पॉपुलर था और अब भी पॉपुलर है इस बाइक का इंजिन 12 तू 15 बीच पी का मैक्सिमाम पावर जेनरेट करता था इसका फ्यूल टंक था 18 लिटर्स की ब्रेक ओप्शन में 150cc, 180cc दोनों में ही डिस्क ब्रेक स्टैंडर्ड था अगर मॉडेल्स की बात करें तो बाजच पल्सर के अब तक 11 मॉडेल्स मार्केट में लॉंच हो चुका है जैसे की DTSI सीरीज 150, 125, 180, 200, 220 जिसमें से 200 फिलहल डिस्कॉंटिनूट हो चुका है LS सीरीज की बात करें तो LS 135 जो की डिस्कॉंटिनूट हो चुका है इसका अलाबा AS सीरीज के 150, 200 ये दोनों भी मॉडेल्स डिस्कॉंटिनूट हो चुका है इसका अलाबा NS सीरीज 160, 200 और RS सीरीज 200 फिलहल प्रोडक्शन में जारी है इसका अलाबा भी पालसर के और भी बहुत सरे मॉडेल्स आते हैं जिसमें से कुछ मॉडेल्स डिस्कॉंटिनूट हो चुका है और कुछ मॉडेल्स अभी प्रोडक्शन में जारी है तो गाइस मैं और मॉडेल्स का नाम अभी नहीं लोगा नहीं तो वीडियो और भी लंबा हो जाएगा आप लोगों को परसंद नहीं आएगा तो फ्रेंज वीडियो को यही पर खतम करते हैं और अगर आपके पास भी बाज़च पालसर के कोई भी स्वीट मेमरी है तो नीचे कॉमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर करिए और अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें अपने दोस्तों के बीच और अगर आप चैनल पर नहीं आया हैं तो चैनल को सब्सक्राब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन की घंटी को भी बज़ा दीजी इसे मेरे लेटेस वीडियो क देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत सुक्रिया